छोटी, मैं कॉलेज जा रही, मम्मी को बता देना।
ये पाँच साल पुरानी चप्पल पहन के?
आई थिंक छोटी इज़ राइट ये बहुत ख़राब लग रही है और इसको हमें नई बना लेनी चाहिए। तो हमें चाहिए एक नेट क्लॉथ जिसको मैंने सेवन सेंटीमीटर वाइड कट किया है। लेंथ आप आधा मीटर ले सकते हैं। और अब मैं दोनों एंड्स को स्टिच करूँगी।
अदिति तुम स्क्रंची पप्पल बना रही हो।
<laughs> हाँ छोटी, उसके बाद हम क्लॉथ को फ्लिप कर देंगे। फिर मिडिल में स्टिच करना स्टार्ट कर देंगे और ये हमें एंड तक करना है। एंड में थ्रेड कट नहीं करना है बिकॉज़ हमें पूरा का पूरा थ्रेड पुल करना है। तो हमारा स्क्रंची बन चुका है, इसको थोड़ा सा लूज करेंगे और अपने फ्लिप फ्लॉप में ग्लू कर देंगे।
चलो कमेंट में सब लोग अदिति के लिए बहुत सारा हार्ट दो।
फिर यहाँ पे इसको एक्स्ट्रा एनहांस करने के लिए मैं बीड्स लगाऊँगी। सो, मैंने लार्ज साइज़ बीड्स लिया है, आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप ले सकते हो। और हमारी पप्पल यानी चप्पल रेडी हो गई है। छोटी अब बताओ।
अदिति इतनी सुंदर चप्पल एकदम मार्केट वाली लग रही है। गाना याद आ गया, सैंडल तेरी चमचम करती लगदी।